Good morning students, Shri Bhagwandas Todi college की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं एक एनेलिडा का इम्पोर्टेंट मेंबर है Nereis. Nereis एक प्रकार का जंतु है जो कि, अ, समुद्र के जो है समुद्र में पाया जाता है और मेरीन एनिमल है एक प्रकार का, और कार्निवोरस है, मांसाहारी प्राणी है, है ना। तो हम इसके प्रैक्टिकल पर्पस से जो है, अ, प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो स्पेसिमेन है Nereis, इसकी, अ, स्टडी करेंगे अपन। और इसमें अपन किस तरीके से स्टडी करेंगे इसकी, सबसे पहले हम जब क-, किसी को, अ, स्पेसिमेन को जब स्टडी करते हैं तो सबसे पहले उसका क्लासिफिकेशन, then classification के बाद हम बात करते हैं हैबिट एंड हैबिटेट की, और हैबिट हैबिटेट के बाद उसके जो, अ, जनरल फीचर्स होते हैं उसकी हम बात करते हैं। तो हैबिट हैबिटेट के थ्रू हम क्या बताते हैं कि ये, अ, किस आवास में पाया जाता है, क्या खाता है, किस तरह की इसकी आदतें होती हैं, है ना। जैसा अभी मैं बता रहा हूँ कि नॉक्टर्नल एनिमल है, रात्रिचर है, शिकारी जंतु है एक्टिवली, है ना। शिकारी से मतलब हो गया कि ये जो है शिकार करके खाता है दूसरे छोटे जंतुओं को, और एक्टिवली जो है शिकार करता है, और रात्रि के समय, रात्रि के समय क्या होता है, एक्टिव होता है। तो कुछ इसके ऐसे कैरेक्टर हैं और समुद्री जंतु है। तो चलिए हम इसको स्टडी करते हैं। अपन सबसे पहले इसका स्टडी करेंगे क्लासिफिकेशन Nereis का। सबसे पहले क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन जब हम स्टडी करते हैं तो क्लासिफिकेशन में इसका फाइलम, क्लास, है ना, ऑर्डर, जीनस क्या है, इस, अ, वे के अंदर अपन इसमें बात करते हैं। तो क्लासिफिकेशन में देखिए फाइलम, जैसा मैंने कहा ये एनेलिडा का मेंबर है। सबसे पहले इसका फाइलम, फाइलम क्या है, एनेलिडा। एनेलिडा संघ की विशेषता आप जानते हैं, एनेलिडा संघ के जो जंतु होते हैं उनमें क्या होता है, बॉडी कैसी होती है, मेटामेरिकल सेगमेंटेड होती है, शरीर खंडित पाया जाता है। और मेटामेरिक सेगमेंटेशन का मतलब है कि ट्रू सेगमेंटेशन, शरीर बाहर से और अंदर से दोनों तरह से खंडित दिखाई देता है, है ना। जैसे, अ, मेटामेरिक सेगमेंटेशन को अगर हम परिभाषित करें तो कैसे परिभाषित करेंगे, serial repetition of the body part, serial repetition, बार बार जो हर खंड के अंदर जो है बॉडी पार्ट्स का क्या हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है, ठीक है। तो जब मैंने आपको पहले पढ़ाया हुआ है ये सब कि सेगमेंटेशन कितनी तरह का होता है, क्या होता है, यहाँ हमें ये सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है एनेलिडा का कि इनकी बॉडी जो होती है मेटामेरिकली सेगमेंटेड होती है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको किस में रखते हैं, एनेलिडा में रखते हैं। तो क्या कह सकता हूं मैं, बॉडी मेटामेरिक सेगमेंटेड, ठीक है। क्लास की बात करें एनेलिडा के अंदर तो इसके बाद इसकी क्लास क्या है, पॉलीकीटा है। क्लास है इसकी क्या, पॉलीकीटा।
पॉलीकीटा क्लास के जो मेंबर होते हैं, पॉली का मतलब होता है, मतलब पॉली का मतलब बहुत सारे, चीटा मीन्स लेग्स, यानी कि बहुत सारे लेग्स पाए जाते हैं, बहुत सारे पैर पाए जाते हैं इसके अंदर, Nereis के अंदर। इसलिए इसको देखिए अब अपन क्या कह सकते हैं कि शू या पैरापोडिया उपस्थित होते हैं, ठीक है, parapodia are present, parapodia are many, अनेक पैरापोडिया कह सकते हैं आप उनको। पोलीकीटा, कीटा मीन्स लेग्स, इसके तो लेग्स वैसे पैर तो नहीं होते, तो इसमें हम क्या कह सकते हैं, पैरापोडिया जो होती है आउटग्रोथ होती है, वो पैरापोडिया इसमें अधिक संख्या के अंदर पाए जाते हैं। तो पॉलीकीटा का एक तो ये कैरेक्टर हो गया, और पॉलीकीटा के अंदर स्पष्ट सिर पाया जाता है, क्लाइटेलम एब्सेंट होता है। देखिए एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इस पॉलीकीटा का, क्लाइटेलम एब्सेंट। अब एनालिडा के जो बाकी जंतु आप केंचुआ पढ़ के आए हो, ओलिगोकीटा के अंदर आता है, उसमें क्लाइटेलम नामक भाग पाया जाता है, ठीक है ना, लेकिन इस पॉलीकीटा क्लास में क्लाइटेलम नहीं पाया जाता, तो ये एक विशेष कैरेक्टर है। और यहाँ हमने देखा एनालिडा कौन किसको कहते हैं, जिसकी बॉडी कैसी होती है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता है। दूसरा उत्सर्जन जो है नेफ्रिडिया के द्वारा होता है, ये भी कह सकते हैं एक्सक्रीशन बाय नेफ्रिडिया, एक तो ये हो गया, ठीक है। तो ये दो कैरेक्टर इसके हो गए, दो कैरेक्टर पॉलीकीटा के हो गए। चलिए अब हम बात कर रहे हैं क्लास के बाद ऑर्डर क्या है इसका। Nereis आता है इरेंशिया ऑर्डर के अंदर। कौन से ऑर्डर में आता है? इरेंशिया। और इरेंशिया ऑर्डर के अंदर जो है हम कह सकते हैं कि ये कैसे जंतु होते हैं, फ्री लिविंग और बरोइंग एनिमल होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं character? Free living and burrowing animal, बिलकारी जंतु होते हैं और स्वतंत्र जीवी होते हैं। दूसरा इनकी जो फेरिंग्स होती है वो कैसी होती है, इवर्टेड होती है, बाहर निकल सकती है। तो फेरिंग्स को हम कह सकते हैं फेरिंग्स इवर्टेड एंड जबड़ोयुक्त होती है, फेरिंग्स इवर्टेड विद जॉ। समझ गए मेरी बात कि जो फेरिंग्स नामक भाग होता है, आहार नाल का एक भाग है फेरिंग्स, वो ये बाहर निकाल सकते हैं, इवर्टेड मतलब बाहर निकाल सकते हैं वही सारी। तो फेरिंग्स इनकी बाहर जा सकती है और वो किससे जुड़ी होती है, जबड़ों से, विद जॉ, जबड़े समेत जो है फेरिंग्स बॉडी से बाहर निकल सकती है। ये इरेंशिया ऑर्डर का मेन कैरेक्टर है। और बात करें हम तो और इसमें बात करते हैं तो अपन देखिए फिर जीनस आप जानते हैं Nereis है इसका, नियंथिस भी कह सकते हैं, जीनस क्या है? Nereis, या इसको नियंथिस भी कह सकते हैं, नियंथिस। ठीक है, ये हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा। अब क्लासिफिकेशन पढ़ने के बाद हमें ये, अ, प्रूव करता है इसको कि ये फाइलम एनेलिडा में आता है तो ये कैरेक्टर शो होते हैं इसलिए एनेलिडा में आता है, ये कैरेक्टर शो होते हैं इसलिए पॉलीकिटा क्लास का मेंबर है, इरेंशिया में क्यों आता है, ये कैरेक्टर है। तो इस तरीके से हम अच्छी तरह से क्लासिफिकेशन को क्या कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं। चलिए अब इसके बाद अपन देख लेते हैं कि ये जो एनिमल है इसका हैबिट हैबिटेट क्या है, क्या इसके जनरल कैरेक्टर्स हैं, देखने में हमें कैसा दिखाई देगा, ये इसके बारे में अपन बात कर लेते हैं, स्टडी कर लेते हैं किस तरीका हमें दिखाई देगा, क्या है। देखिए हम इसके बारे में अब अपन क्या स्टडी कर रहे हैं, हैबिट हैबिटेट एंड कमेंट्स के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, और मैं इसका डायग्राम भी बना देता हूँ कि किस तरह का हमें ये Nereis एनिमल जो है देखने में दिखेगा, किस तरह का दिखेगा। देखिए देख लेते हैं अपन, इस तरह का मान लो, इस तरह से देखिए इसकी बॉडी कैसी होती है, मेटामेरिक सेगमेंटेड होता है, जैसे हम बात कर रहे हैं मेटामेरिक सेगमेंटेशन पाया जाता है, है ना। और पैरापोडिया इसमें हमें दिखाई दे रहे हैं, प्रोस्टोमियम पेरिस्टोमियम पाया जाता है, ये इस तरीके से। ठीक है, तो इसका अपन देख रहे हैं किस तरह का ये हमें दिखाई देगा।
तो ये वाला जो सबसे ऊपर देखिए इस तरीके से अपन इसको क्या कह रहे हैं, पेरिस्टोमियल टेंटिकल्स पाए जाते हैं ऊपर की तरफ। ठीक है, ऊपर की तरफ क्या पाया जाएगा, पेरिस्टोमियल टेंटिकल्स पाए जाते हैं, पेरिस्टोमियल सिराई पाए जाते हैं, प्रोस्टोमियल पाल्प पाए जाते हैं इस तरीके के, और यहाँ पे पेरिस्टोमियल, क्या मैंने बताया आपको, पेरिस्टोमियल, जब उसको क्या कह सकते हैं, सिराई पाए जाते हैं। ठीक है ना, पेरिस्टोमियल सिराई होते हैं और प्रोस्टोमियल पाल्प पाए जाते हैं साथ में, और टेंटिकल पाए जाते हैं। देखिए ये क्या है, प्रोस्टोमियल पाल्प है, ये क्या है, प्रोस्टोमियल पाल्प। ठीक है, ये क्या है, इसकी आईज है, और ये हम कह सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे टेंटिकल है, प्रोस्टोमियल टेंटिकल्स। इस तरह का कुछ हमें ये देखने में एनिमल जो है दिखाई देगा। सारा शरीर आप देख रहे हैं, इसकी बॉडी कैसी है, सेगमेंटेड बॉडी हमें दिखाई दे रही है। ठीक है, लास्ट में हमें दिखाई देता है एनल सिराई, इसको क्या कहते हैं, एनल सिराई, और ये लास्ट वाला सेगमेंट कहलाता है एनल सेगमेंट। इस तरीके से यहाँ पे जो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये जो हमें दिखाई दे रहे हैं ये क्या है, ये साथ में जो हमें दिखाई दे रहे हैं ये आउटग्रोथ है, जिनको अपन पैरापोडिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पैरापोडिया। इस तरीके से ये नुकीली जो संरचनाएं आपको दिखाई दे रही हैं पैरापोडा है, आउटग्रोथ ऑफ द एपिडर्मिस, या आउटर जो इसका इंटेग्यूमेंट है उसकी आउटग्रोथ है। इस प्रकार से जो ये Nereis जो है हमें दिखाई देता है और इसमें चारों तरफ बॉडी के क्या पाए जाते हैं, पैरापोडिया पाए जाते हैं। ठीक है, देखिए ये हमने स्ट्रक्चर बना ली इस तरीके से, ये इस तरीके से। ये हम देख रहे हैं इस तरीके से, ये क्या है, सारे पैरापोडिया हैं। ठीक है, इनको क्या कह रहे हैं अपन, parapodia. These are the outgrowth, क्या है ये, पैरापोडिया। ठीक है, इनके द्वारा ये क्या करता है, गति करता है। तो इस प्रकार से Nereis में हमें देखने को मिल रहा है बॉडी सारी सेगमेंटेड है, मेटामेरिक सेगमेंटेड है। ये वाला खंड हमारा कहला रहा है पेरिस्टोमियम, क्या कह रहे हैं इसको, पेरिस्टोमियम। इस प्रकार से ये सारा सेगमेंटेड बॉडी नजर आ रही है। चलिए अब ये हमारा जो डायग्राम Nereis का बनके तैयार हो गया है। अब इसमें अपनों को क्या करना है, कमेंट्स बताने हैं। जो हम कमेंट्स पढ़ लेते हैं, कमेंट्स क्या क्या इसके कैरेक्टर हैं। जैसे आपको सबसे पहले बताया कि यह जो है हैबिट हैबिटेट क्या है, छिछले समुद्र के अंदर जल के पैंदे में ये बिल बना करके रहता है। तो हम कह सकते हैं नंबर एक, फाउंड इन शैलो वाटर, ठीक है, छिछले जल में पाया जाता है, फाउंड इन शैलो वाटर। दूसरा बरोइंग एनिमल, बिल बनाकर रहने वाला जंतु है। समुद्र के किनारे पे जो रेत होती है, रेत में ये बिल बना करके रहता है, ठीक है। और, अ, मेराइन जंतु है, एक प्रकार का समुद्री जंतु है। तीसरी बात हम करें, कार्निवोरस जंतु है। Carnivorous feeds upon small animal, ठीक है, मांसाहारी जंतु है जो कि छोटे अन्य जंतुओं के ऊपर ये शिकार करता है, प्रीडेटर है, एक्टिव प्रीडेटर बोला जाता है इसको कि, आ, एक्टिव प्रीडेटर का मतलब है कि ये सक्रिय रूप से जो है परभक्षी होता है एक प्रकार का, जो मार करके खाता है दूसरे जंतु को। Carnivorous feeds upon small animals, ठीक है। अब, अब इसमें हम बात करते हैं और क्या कैरेक्टर हो सकता है। फ्री लिविंग है, कार्निवोरस है, नॉक्टर्नल है, इसको क्लेम वर्म भी कहा जाता है, known as clam worm. Clam worm के नाम से भी इस जंतु को जाना जाता है। और ये कैसा होता है, देखिए कार्निवोरस तो मैंने बताया ये आपको, साथ में कैसा होता है, नॉक्टर्नल जंतु भी होता है, रात्रिचर, nocturnal and active predator, nocturnal and active predator, सक्रिय रूप से परभक्षी जंतु होता है, शिकार करके खाता है छोटे जंतुओं को और रात में ही निकलता है, इसलिए इसको अपन रात्रिचर बोल सकते हैं। इसके अलावा इसका शरीर जो होता है उसमें 200 रिंग लाइक खंड पाए जाते हैं। बॉडी सेगमेंट कितने होते हैं, 200 तक पाए जा सकते हैं। क्या कह सकते हैं हम, body cylindrical and divided into 200 segments, body divided into 200 segments. और क्या हो सकता है, और अगर हम इसके कैरेक्टर्स की बात करें तो देखिए, और अपन इसके क्या कैरेक्टर ले सकते हैं। जब हम बात कर रहे हैं कि 200 के करीब इसमें खंड पाए जा सकते हैं, कितने हो सकते हैं मैक्सिमम, 200 तक हो सकते हैं। और बॉडी मेटामेरिक सेगमेंटेड है, ये मैंने आपको बता ही दिया मेटामेरिक सेगमेंटेशन किसको कहते हैं। इसके अलावा इसमें सेंसरी ऑर्गन जो इसका अग्र सिरा होता है, नेक्स्ट है हेड डिस्टिंक्ट, स्पष्ट सिर पाया जाता है जो कि head distinct prostomium and peristomium segments are found. Prostomium और पेरिस्टोमियम सेगमेंट जो है इसके अग्रभाग पर पाए जाते हैं, ठीक है। और हेड में जो है एक जोड़ी प्रोस्टोमियल टेंटेकल होते हैं, प्रोस्टोमियल पाल्प होते हैं, ठीक है। हेड बियर्स वन पेयर, क्या क्या पाया जाता है? एक जोड़ी prostomial palp, one pair prostomial palp हो गया और वन पेयर क्या हो गया? प्रोस्टोमियल टेंटेकल्स हो गए। One pair prostomial tentacles and two pair eyes are present, ठीक है। जो सिर होता है, सिर के ऊपर दो जोड़ी जो है आंखें पाई जाती हैं, एक जोड़ी प्रोस्टोमियल टेंटेकल होते हैं, एक जोड़ी प्रोस्टोमियल पाल्प पाए जाते हैं, ठीक है। और ये क्या है? इसके संवेदी अंग हैं present, which is responsible for sensation, संवेदनाओं को ग्रहण करने का कार्य करते हैं, इसके लिए क्या होते हैं? जिम्मेदार होते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो एक जोड़ी प्रोस्टोमियल पाल्प और ये सब जो हैं ही, इसमें चार जोड़ी पेरिस्टोमियल टेंटेकल्स पाए जाते हैं। देखिए ये जो दिखाई दे रहे हैं आपको, ये कितने होते हैं? चार जोड़ी होते हैं। कितने ये? फोर पेयर पेरिस्टोमियल टेंटेकल इसमें देखने को हमें मिलते हैं। अब और कैसा है ये? ये यूनिसेक्सुअल जंतु होते हैं, ठीक है, जो पैरापोडिया होते हैं, पैरापोडिया पर अनेक शूक पाए जाते हैं, स्पाइंस पाए जाते हैं। हम कह सकते हैं कि फर्स्ट खंड को छोड़ करके, जैसे हम कह सकते हैं कि सिर तथा हेड और एनल खंड को छोड़कर शेष सभी पर क्या पाए जाते हैं, एक जोड़ी पैरापोडिया पाए जाते हैं। One pair parapodia present on each segment of body. On each segment of body. प्रत्येक सेगमेंट पर जो है, अ, पैरापोडिया पाए जाते हैं, केवल हेड को छोड़ करके और एनल उसको छोड़ के, except head and anal region. समझ गए मेरी बात? पिछले वाले को और ऊपर वाले को छोड़ के हर खंड के ऊपर क्या पाए जा रहे हैं, पैरापोडिया पाए जा रहे हैं। और पैरापोडिया पे क्या होता है, स्पाइन, कांटेनुमा संरचना इस तरह की पाई जाती है। ठीक है, अब हम इसमें बात करते हैं और क्या हो सकता है इसमें। पैरापोडिया किस चीज में सहायक है, respiration and locomotion. Parapodia responsible for locomotion and respiration. ठीक है, श्वसन के लिए और गमन के लिए जो होते हैं पैरापोडिया रेस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके अलावा इसमें जो नेफ्रीडिया के द्वारा क्या होता है, नेफ्रीडिया के द्वारा देखिए इसमें क्या होता है, उत्सर्जन होता है। और बाकी मैं कैरेक्टर बता देता हूं आपको और क्या क्या हो सकता है। नेफ्रीडिया के द्वारा उत्सर्जन करते हैं, ये एनालिडा का कैरेक्टर है। दूसरी बात, इसमें क्लोज टाइप का रेस्पिरे वो पाया जाता है, क्या कहते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम। इरिथ्रोकोइनिन इसके अंदर एक पिगमेंट होता है, वो पाया जाता है, जो जो विशेषता है इसकी। और अगर हम इसको देखते हैं तो जो, अ, Nereis होता है ये क्या होता है, सेक्सुअल स्टेज के अंदर क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है इसके कलर में और इसके पैरापोडिया बड़े हो जाते हैं, तब अपन उसको हिट्रोनेरिस कहते हैं। तो हिट्रोनेरिस मैं नेक्स्ट आपको उसको लेक्चर में बताऊंगा। ये Nereis है ये, तो इसमें जो है किस तरह का इसका एक लार्वा भी होता है, यानी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट पाया जाता है, उसको अपन लार्वा को कहते हैं ट्रोकोफोर लार्वा कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हम जब इसका, आ, स्पेसिमेन की स्टडी करते हैं Nereis की, तो हम देखते हैं कि किस तरीके से इसके आउटर फीचर हमें दिखाई दे रहे हैं, हैबिट हैबिटेट क्या है, दूसरा क्लासिफिकेशन क्या है। सो, आ, इसके Nereis के बारे में इतना ही। अभी हम इसकी दूसरी स्टेज जो सेक्सुअल स्टेज है हेटेरोनेरिस, उसकी बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.